हाइगाइज कैसे तब वेदुड़ियों कि डिश्केस्टर होके हमारे आफटर फेक्क के कुछ टाक्नीक के बाई और आज मैं आपको अप testament के कुछ ऐसी टेक्नीक स्वेटाऊंगा उससे आपका वर्क रूव और भी जादा स्मूथ हो जाएगा तो चलिए शुरू और सबसे पहले टेकनिक है अगर आपको किसी भी शेप लेयर में अपनी वीडियो या फूटेज इस यह फोटूस को उसके इंदर डालना है तो हम कैसे डाल सकते तो इसका सबसे अदा नॉर्मल तरीका जो हम यूज करते हैं वो है कि जो आपको लेफ्ट बॉटम में आपको यह तीन आइकन दिख रहे हैं इसमें आपको ट्रांसवर कंट्रोल पैनल को एक्सपैंड करना पड़ेगा खोलना पड़ेगा उसके बाद यह आपको ट्रैक मैट पैनल शो होगा अपने आपको इसका असान तरीका भी बताता हूं और इसका असान तरीका है कि जो आपको ट्रैक मैट की साइड में दिख रहा होगा उसमें अगर आप चैक माक कर देंगे वीडियो वाली स्लाइड में आपका इसली वह शेप लेयर के अंदर चली जाएगी लेकिन ध्यान यह त भी यह चीज़ वर्क करेगी और इसे के लिए हम चलते हैं अपनी दूसरी टेक्मिक पर को यहां तक पहुंचनेwar TP में कैसे जाना है करो असान तरीका क्या मैं अब बताता हूं सब गस्ट्राइब में चाना मैं एक shortcut की बताता हूं उसका नाम है अगर आप बटन को आप उपन करेंगे तो यह विंडो ओपन हो जाएगी इसकी मदद से आप इजली अपने बैक्वर्ड कॉंपोजिशन में step by step जा सकते हैं और आप उससे को यूज करते हैं टैप बाले बटन को और हम अपनी में कंपोजिशन में में इसली पहुच जाते हैं आपको यह दोनों टैक्निक कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मिलेंगे हम नेक्स वीडियो में वो भी ग्रेट टैक्निक और कुछ इजी ट्रिक्स के साथ तो चलिए बाय और किया है यह भी जाते हैं आपको जाते हैं आपको यह वह को तो रहतो है एलिए गया हैं टुछिए में चलिए